Good morning students, welcome to yuven classes. Day three कल तक हमारा हो गया था। हमने library science के जो महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी स्टार्ट की थी, जीके प्लस library science की, तो हम उसको आज कंटिन्यू करते हैं। देखिए क्वेश्चन फर्स्ट है हमारा, मुख्यमंत्री पशुधन निःशुल्क दवा योजना की शुरुआत कब से हुई? कब से हुई? 15 अगस्त 2012 से। कब से हुई? 15 अगस्त 2012। रामपुरा आगूचा किस जिले में है? रामपुरा आगूचा किस जिले में है? जहाँ से खनिज प्राप्त किया जाता है। तो कहाँ से किया जाता है? भीलवाड़ा। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र कहाँ है? सेवर भरतपुर। सेवर भरतपुर। किस फसल को सफ़ेद सोना कहा जाता है? कपास। किसको कहा जाता है? कपास। ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? दुग्ध उत्पादन से। किससे है? दुग्ध उत्पादन से। राजस्थान में तांबे की खान कहाँ है? खेतड़ी झुंझुनू में। राजस्थान में तांबे की खान कहाँ है? खेतड़ी झुंझुनू में। चेवण शब्द संबंधित है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, चेवण शब्द संबंधित है किससे है? बकरी के मांस से। नेक्स्ट है, मुंतखब उल तवारिख में किस युद्ध का वर्णन है? किस युद्ध का वर्णन है? हल्दी घाटी का युद्ध। हल्दी घाटी का युद्ध। पानी की बूंद या तिलकनुमा आकृति वाला जिला कौन सा है? तिलकनुमा जिसकी आकृति लगती है या फिर पानी की बूंद के जैसा लगता है, वो है राजसमंद। <clears throat> राजस्थान में विंध्यन कगार क्षेत्र किस प्रकार की चट्टानों से निर्मित है? कैसे चट्टानों से निर्मित है? बालू का पत्थर। कैसी चट्टानों से निर्मित है? बालू का पत्थर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हल्दी घाटी को बादशाह बाग किसने बताया? बादशाह बाग किसने बताया? एल श्रीवास्तव। एल श्रीवास्तव। किस राजपूत राजा ने हरिनाथ, सुंदरदास व जगन्नाथ जैसे विद्वानों को संरक्षण दिया? किस राजपूत राजा ने हरिनाथ, सुंदरदास और जगन्नाथ जैसे विद्वानों को संरक्षण दिया? किसने दिया? मान सिंह प्रथम ने। नेक्स्ट चलते हैं, पांचाल जाति की कुल देवी कौन है? पांचाल जाति की कुल देवी है तुरतई माता, त्रिपुर सुंदरी।
नेक्स्ट है, तेरह ताली नृत्य किस लोक देवता के सम्मान में किया जाता है? तेरह ताली नृत्य रामदेव जी के सम्मान में, ठीक है। तेरह ताली नृत्य रामदेव जी से संबंधित है। नेक्स्ट है, किसके मिश्रण को गैलेना कहते हैं? गैलेना किसके मिश्रण को कहते हैं? सीसा और जस्ता, ठीक है, सीसा और जस्ता। सवारी की दृष्टि से कहाँ का ऊँट प्रसिद्ध है? सवारी की दृष्टि से कहाँ का ऊँट प्रसिद्ध है? गोमट ऊँट, ठीक है। ऊँट तो वैसे प्रसिद्ध है नाचना जैसलमेर के, लेकिन सवारी की दृष्टि से गोमट ऊँट। नेक्स्ट है, किस खुशबूदार उपज के उत्पादन के लिए नागौर प्रसिद्ध है? खुशबूदार उत्पादन उपज के लिए नागौर किसके लिए प्रसिद्ध है? मेथी के उत्पादन के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है, केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? अविका नगर टोंक में है। नेक्स्ट है, राजस्थान का कौन सा जंतुआलय अपनी पक्षीशाला के लिए प्रसिद्ध है? कौन सा जंतुआलय अपनी पक्षीशाला के लिए प्रसिद्ध है? जोधपुर जंतुआलय। नेक्स्ट है, नागौर में स्थानीय छोटे छोटे नमक उत्पादन के कारखानों को क्या कहा जाता है? देवल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? देवल। अब ये थोड़ा सा हम कर लेते हैं। जल राशि है और स्थान है, इनको मैच करना है। ये मैंने मैच करके ही लिखे हैं, तो आइए इनको देखते हैं। घड़सीसर कहाँ है? जैसलमेर में। गेवसागर डूंगरपुर, कायलाना जोधपुर और चांद बावड़ी दौसा में है, ठीक है। ये कुछ जल राशियाँ हैं। घड़सीसर जैसलमेर में, गेवसागर डूंगरपुर में, कायलाना जोधपुर में और चांद बावड़ी जो है वो दौसा में है, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं हम library science के क्वेश्चंस की। देखिए, जो सेकंड ग्रेड का एग्ज़ाम हुआ था अभी library science का, जो लाइब्रेरियन का, उसमें जो हमारी वीडियोस हैं उसमें से जो मैंने फैक्ट्स बताए थे, काफ़ी क्वेश्चंस उसमें आए हैं। तो उम्मीद करती हूँ अब भी जो नाइनटीन को एग्ज़ाम होने वाला है उसमें क्वेश्चंस दिखेंगे। चलिए रिवाइज़ करते हैं। <clears throat> नंबर फर्स्ट, विषय निर्माण की विधियों, modes of formation of subject का सर्वप्रथम निर्माण किसके द्वारा किया गया? Modes of formation of subject word ये आते ही, टर्म आते ही किसका नाम लेना है? Doctor S R Ranganathan, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विषय निर्माण विधियों को 1973 में वैज्ञानिक आधार पर पुनर्गठन किसके द्वारा किया गया? तो आंसर होगा नील मेघन, ए नील मेघन। नेक्स्ट है, लैमिनेशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? देखिए, एक तो पता चला है कि लैमिनेशन शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है, लैटिन भाषा, और कौन से शब्द से हुई है, लैमिने शब्द से। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, ग्रंथालय वर्गीकरण का व्याकरणकर्ता किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? डब्ल्यू सी बी सेयर्स को, डब्ल्यू सी बी सेयर्स को। नेक्स्ट चलते हैं, अंकन के कुल कितने प्रकार हैं? जो नोटेशन है कितने प्रकार हैं? दो प्रकार होते हैं अंकन के, एक तो शुद्ध अंकन और एक मिश्रित अंकन। शुद्ध अंकन इज़ प्योर नोटेशन एंड मिश्रित अंकन इज़ मिक्स्ड नोटेशन. शुद्ध अंकन में किसी भी एक तरह के सिंबल का यूज़ होता है, या तो आप ए टू जेड कर रहे हो, वन टू थ्री ऐसे कंटिन्यू कर रहे हो, या किसी एक। लेकिन मिस मिक्स्ड में सिंबल भी होंगे, रोमन्स भी होंगे, अल्फ़ाबेट होंगे, न्यूमेरिकल्स न्यूमेरिक होंगे, सब कुछ होंगे। ठीक है, ये होती है मिक्स्ड नोटेशन। नेक्स्ट, अपूपा पैटर्न किससे संबंधित है? किससे है? व्यवस्थापन से। अपूपा पैटर्न किससे संबंधित है? व्यवस्थापन से। नेक्स्ट है, कोलन क्लासिफिकेशन का छठा संशोधित संस्करण कब आया? छठा संशोधित संस्करण जो कि आज के टाइम में जो यूज़ होते हैं वो सिक्स एडिशन ही यूज़ होती है, वो भी रिवाइज्ड वाली। तो ये सिक्स्थ एडिशन तो आया था 1960 में, लेकिन ये रिवाइज्ड जो संशोधित संस्करण है ये उन्नीस में आया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूडीसी पद्धति का आविष्कार किसने किया? सबसे पहले तो यूडीसी की फुल फॉर्म हमें पता होनी चाहिए, यूनिवर्सल डेसिमल क्लासिफिकेशन। इसका आविष्कार किया पॉल आर्टलेट और हेनरी ला फाउंटेन ने। ठीक है, किसने किया? पॉल आर्टलेट और हेनरी ला फाउंटेन ने। नेक्स्ट है, डीडीसी के वर्तमान प्रकाशक कौन प्रकाश, प्रकाशित करता है अब डीडीसी को वर्तमान में? OCLC, online catalogue of library Congress, यहाँ से ये डीडीसी पब्लिश होती है। चलो कुछ मैच इट के क्वेश्चन हैं जो कि पेपर में सबसे ज़्यादा देखे जाते हैं, उनको देख लेते हैं अभी।
ध्यान से देखना है, मैंने ऑलरेडी मैच करके ही लिखे हैं, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा आपको। चलिए, ए ए सी आर वन कब आया? 1967 में। कब आया? 1967 में। ए ए सी आर टू आया 1978 में। अमेरिकन लाइब्रेरी एसोसिएशन जो कोड है ए एल ए का, वो कब आया? 1949 में। और जो ट्रिपल सी जो है क्लासिफाइड कैटलॉग कोड, वो कब आई? 1934 में। ठीक है, A A C R one nineteen sixty seven, A A C R two nineteen seventy eight, A L A code nineteen forty nine and triple C nineteen thirty four. इसी तरह से और हैं D D C 1876, colon classification 1933, U D C जो भी ऊपर हमने बात की 1905 एंड एल सी 1904। नेक्स्ट देख लेते हैं C I S programme 1958, C I P programme 1971, chain procedure 1938 and printed catalogue 1943। ध्यान से इनको देख लेंगे आप। Next question, Rosetta International Thesaurus क्या है? क्या है ये? शब्दों की वर्गीकृत सूची है। ठीक है, शब्दों की वर्गीकृत सूची है। पुस्तकालय सूचीकरण पत्रक की मोटाई कितनी होती है? 0.025 सेंटीमीटर। एल सी एस एच का पूरा नाम क्या है? Library of Congress list of subject heading. Library of Congress list of subject heading. Call number बनता है, किससे बनता है? Class number plus book number plus collection number. किससे बनता है call number? Class number plus book number plus collection number. Next question है, डिक्शनरी कैटलॉग के जनक कौन है? Charles M E Cutter, C A Cutter. Next है, यूबीसी का पूरा नाम क्या है? Universal bibliographical control. Universal bibliographical control. Next है, डीडीसी के सिक्सटीन टू नाइनटीन्थ एडिशन को किसने संपादित किया? एडिट किसने किया है? एडिशन का काम बेंजामिन ए कस्टर ने, बेंजामिन ए कस्टर ने। नेक्स्ट है, सीसी का सेवन्थ एडिशन कब आया? 1987 में। रंगानाथन जी की मृत्यु के बाद ये एडिशन आया था। कब आया था? 1987 में।
चलिए, रंगानाथन द्वारा प्रतिपादित पांच मूलभूत श्रेणियां हैं जो कोलन क्लासिफिकेशन में यूज़ हुई थी, P M E S T. ठीक है, P M E S T, personality, matter, energy, space and time. Next match करना है, ये ऑलरेडी मैच्ड है। देखें, पॉल आउटलेट कहाँ से थे? बेल्जियम से थे। बी एस केसावन इंडिया से। सेयर्स, डब्ल्यू सी बी जो सेयर्स हैं वो ब्रिटेन से, और जो मेलविल डिवे थे वो यूएसए से थे। तो देखिए, बहुत सारे क्वेश्चंस जो लगता है कि हमें एग्ज़ाम में आ सकते हैं उसके अकॉर्डिंग ये सब क्वेश्चंस हैं। तो आप ध्यान से देखिएगा वीडियो को और समझ के इनको लर्न कीजिएगा। ठीक है, फिर मिलेंगे कल नेक्स्ट सीरीज़ के साथ। Thank you, have a nice day.